अगर आप नहीं अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब टू मित्र गया देखिए जो हमारी पिर्थवी है वो एक गतिसलिक रहे है यानि पिर्थवी हमेशा गति करती रहती है जिसके कारण इसके अंदर वह सारे परिवर्तिन देख जैसा कि आप जानते हैं पिछली क्लासिद में हम आपको बता चुके हैं कि जो जीतरे भी महादीब हैं इससे में जो साथ महादीब हैं वो सभी एक ही जगे इस्थित थी इसी हम पैंजिया बोलते थी कई सालों बाद इसके तुकड़े होने शुरू हो गए उसके बाद जो ऐसे आपको जो इस समें एक मैप देखने को मिलता है वहारी प्रतिफिवी है वो लगातार चेंज होती रहती है जो हमारी प्रतिफिवी है वो सथिर नहीं है वो एक गदिमान क्रहे इसके अंदर लावा भूमता रहता है जिसके कारण आपको बहुत सारी परिवर्थन देखने को मिलते हैं जैसा कि आप इंडिया देखते हैं ये इंडिया का जो मैप आप देख पा रहे हैं यहापे इंडिया भी जहाँ पर आप इस से में देखते हैं इंडिया को वहाँ पर नहीं था वह बी South की तरब था, South से ये North की तरब क्या हुआ, Transfer होता रहा, धीरे-दिरे होते होते ये आपको देखने को मिलता है, कहाँ पे North Area में, और आपको अभी भी कुछ प्रियरत्र देखने को मिलते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि कोई नदी अमा लेते हैं कि इस परकार से वो flow कर रहे हैं लगिंग कई सालों बाद 5–10 साल साल बाद उसकी Flowकरने की जू इस्त्तिति है वो चेंज आपको देखने को मिलते हैं कई ऐसे झहरने होते हैं जो पना रास्ता आप बहुत सारे परवत देखने में मिलेंगे जिसमें उनकी हइट कम थी और अगर आप इस समय देखेंगे तो उनकी हइट इंकरीस हो गई है जैसे कि आप हिमाले परवत को देख रहे थी उसकी हाइट 8,848 मेटर थी लेकिन इस समय उसकी हाइट 8,850 मेटर हो चुकी है यानि जो हमारा मौंटर खायबरेफ्ट है वो भी बढ़ता जा रहा है यानि हमारी प्रित्वी चेंज हो रही है जो हमारी प्रित्वी है वो सदेव चेंज होती रहती है देखिए यह होता कि हम आपको बता चुक है कि इस्थाल मेंटल क्या होता है देखिए प्रित्वी की आगर हम लेयर्स की बात करें तो प्रित्वी की तीन लेयर है तीन परतों में बटा हुआ है जिसको हम बोलते है क्रोड उसके उपर है मेंटल और सबस जो नीचे वाला है वो है ठोस अवस्ता में और जो उपराइन वहां है तो उपर पटी यानी करस्ट बहुत ही कठोर अवस्ता में है कठोर यानि वहुती ऐसी वर्स्ता जब भोहुती तूट जाने की वस्ता होती है देखिए अगार हम उप्री मेंटल और क्रस्ट को एड कर दे तो उस चीज को हम बोलते हैं इस्थरमंटल यानि भूपरपटी और उपरी सरवाधिक ठोस मेंडल को हम क्या बोलते हैं इस्थल मेंडल की बात करते हैं देखिए अगर मैं आपसे बोलूँ कि आपने एक किसी बर्तर में पानी गरम करने के लिए रख दिया ठीके और इसके उपर आप कोई हलकी चीज डाल देजिए आपने कोई गत्ता इसके डाल दिया जैफिए जैसे पानी गरम होगा वैसे वैसे जो इसके उपर गत्ता रखा हुआ है वो क्या करें गत्ती करें या तो वो इधर की ओर जाएगा या तो वो इधर की ओर जाएगा ठीके या तो यह उपर की ओर बढ़ेगा तो वैसे ही जो हमारा उपरी मेंटल है वो प्लाजमा वस्ता में प्लाजमा यानि उसके मेगम बहते हुआ है और मैगमा कैसा होता है, बहुत ही गर्म होते हैं जो मैगमा है, वो प्लाज्म वस्ता में है, इसकी क्रमी है यह सदेव क्या करता है चलती रहती है, जो हमारा मेंडल है, वो क्या करता रहता है, घुमता रहता है, इसलिए जो उपरी क्रफ्ट है, वो भी घुमते रहते हैं, यानि जो उपरी सता है, वो भी क्या करती है, हमेशा किसी और ना किसी और घुमती रहती है, जो हमारी पिर्थवी है, उसके उपर जित पे वो भी सदेव भूमता रहता है यानि सदेव गती करता रहता है लेकिन आपको पता नहीं चलता क्योंकि एक साल में वो सिर्फ कुछ ही मिलीमेटर ही भूम पाता है या फिर चेंज कर पाता है अपने आपको सिर्फ कुछ मिलीमेटर वो भी एक साल के अंदर इसलिए आपको पता नहीं चलता कोछ रुज देंकि जो इस्ठर मंदल था उसके कई पार्ड हो रहा जिसको हम बोलते हैं इस्ठरर मंदल ये प्लेड हां हमने आपको बताया कि जो इस्थर मंदल क्या होता है जो उपर ही जम नीचे से मैगमा निकलता है मैगमा भूपरपटी को या फिर इस्थल मंडल को गति देता है उसके कारण जो इस्थल है वो कई भागों बढ़ गया है जिसे हम इस्थल मंडल ये प्लेट बोलते हैं जो ये प्लेटे हैं इसमें साथ बड़ी प्लेटे हैं और आपको दोफस हो जादा छोटी प्लेटे देखने को मिलने जिसमें सबसे पहले आप देखते हैं अंटार्टिका प्लेट जो आप यहां पे देखते हैं इस एरिया में देखने को मिलती है आपको उसके बाद है उत्तरी अमेरिका प्लेट ये प्लेट ये है उत्तरी अमेरिका प्लेट उसके बाद है दक्सिमी अमेरि सटल मंदल है। माले से यह स्थल मंदल है तो इस फ़्फल मंदल पर ही आपको महादीव देखने को मिलता है Caleb या फिर इंडो ऑस्यवेट प्लेट बोल देते हैं वह उसके बाद आप देख़े हैं यहunda तो आप देखने हैं। अपर यहां पर कर्यीः प्लेट बिर आप यहां पर अपर रोल दो इस घ्यां पर अरेभीँ प्लेत हैं कि यहां पर क्रभाई प्लेट यहां पर फिलिपिन प्लेट है तो ज़िए जब तुकड़ों हो रखें इस्थल मंडल के वैसे वैसे हमने इसके नाव रख दिये हैं और वो इस्थल मंडली प्लेट बन गई ठीक है और यह प्लेटे हैं कि सदेव या तो एक दूफरे से दूर जाती है या तो एक दूसरे के उपर चट्टी रहती है देखें जो मैगमा है मैगमा सदेव एक वृत्य रूप में घूमता रहता है जैसे कि वह इस परकार से कुछ घूमता रहता है जिसके कारण आपको कई आकरते देखनों को मिलती है जो पिर्थिवी को उपर भी हो वक्ति है और पिर्थिवी के लीचे भी हो वक्ति है जिस बल द्वारा पिर्थिवी के अंदर कोई आपको परिवर्थन देखने को मिलता है उसे हम बोलते हैं अंतर जनित बल यानि अंदर जो बल लग रहा है उसके द्वारा जो परिवर्थन हुआ है उसे हम बोलते हैं अंतर जनित बल और जिस बल द्वारा पिर्थिवी के ऊप यानि बाहर, आपको कोई परिवर्थन देखने को बलता है, उसे हम बोलते हैं बहिर जैनित बल, देखी, यहाँ पर लिखा वह एंडो, एंडो का मतलब होता है अंतर, यानि अंदर, और जैनिक का मतलब होता है उत्पत्ति, यानि जिस बल की अंदर उत्पत्ति होती है, उसी ह हम एंडो-जैनिक या फिर एंडो-जैनिक बोलते हैं इसका मतलब है जो अंतरजैनिक बल है उसको हम क्या बोलते हैं एंडो-जैनिक बोलते हैं कि-स इजमें इंग्लिजबं지 उसके बाद eksi atso यानी बहुआ यानी बाहर और oportun गो उत्पत्ति तो क्या हो गया एक्सो उत्पत्ति यानि एक्सोजैनिक एक्सोजैनिक मतलब क्या है कि जिस बल द्वारा बाहर कोई changes होता है उसे हम बोलते हैं एक्सोजैनिक तो अंदर होता है उसे बोलते हैं एंडोजैनिक और जो बाहर होता है उसे जिस गद्दी से अंदर द्वारा बदलाव होता है उसे मोलते हैं अन्तिजानित बल इसमें आपका भुकम पाता है यानि जो आपके अंदर के बल से परिवरतन आपको देखने को मिलता है दूसरा है जौला मुखी और तीसरा बहार की चीजे जिससे बहार आपको चेंजिन देखने को मिलते हैं इसमें अपरदन और नीचेपन आता है या मापको पताएंगे कि आपरदन क्या होता है और नीचेपन क्या होता है अपसे पहले नदी द्वारा या भैता जल द्वारा आपको कुछ आकर्तियां या कुछ परितिन देखने को मिलते हैं पवन द्वारा आपको कुछ चेंजिस देखने को मिलते हैं समुद्री तरंग द्वारा भी आपको कुछ आकर्तियां या कुछ परितिन देखने को मिलते है के प्रूसमें आर्थ देखने को मिलते हैं हमारे अर्थ पर चेंजित होते हैं वह कम समय में नहीं होते हैं यह कई सालम होते हैं यह जो आप भेज़नित बल्द देख रहे हैं वो जादा समय लेता है बनने में सबसे वाले हम बात करते हैं जौला मुखी की देखिए जौला मुखी क्या होता है अगर करफ्ट पे आपको कोई भी एफाच छेद दिखाए दे जहां से मैगमा भार निकल फखे उसे हम जौला मुखी बोलते हैं यह कुछ इस आकरती के होते हैं यानि संगो का आकरती के होते हैं और जो इनके अंदर मैगमा होता है देखिए जो प्लाजमा अवस्ता होती है गरम अवस्ता उसे हम अंदर मैगमा बोलते हैं और जब वो पिर्थिवी के उपर आके थंडा हो जाता है यानि जो अंदर होगा उसे हम बोलेंगे मैगमा। जी जो भी आपका मैगमा निकलता है ज्वाला मुखी से वह सब उप्री मेंजल से आता है। पिलेंगे जहां से मैगमा आता है उसी हम मैगमा कोष्ट यानि चैमबर भोलते है। कि यह बहार आता है तो इसमें लावा बोलते हैं जिस नाली से यह बहार आता है या फिक जिस राफ्टे भी ना या आता है उसी हम निकास बोलते हैं या फिर वेंट बोलते हैं में यानि लावा के अंदर क्या क्या देखने को मिलता है देखिए लावा के अंदर आपको गैसे देखने को मिलेंगी अब आपको पता है जो मैगमा होता है वो कैसी वस्ताम होता है जलता रहता है तो जब कुछ जलता है तो राख निकलती है तो राख भी निकलेगा उसके बा मैगमा भाहर निकलने के। इसे लिए सिर्ट एक ही निकास इसका नहीं ओता है.. अगर यह और रास्ता निकलने का फार निकल जाते हो.. इसकी बाद.. जैसा हमने देखा.. जो.. ज्वाला मुखी से मैगमा भाहर निकलेका.. यानि जो ल्वा भार निकलेगा वो कहीं जाके जम जाएगा जिससे क्या बनेंगी चैटाने बनेंगे ठीक है यानी सेल बनेंगे यानि रोक चैटान जब कहीं पर चट्टाने बनेगी तो उससे क्या वगा क्स चेंज़ेशने को बलेंगे आपको तो जौला मुखिक से चेंज़ेशने को आपकों बलाए उसके बाद आता है भुकम जब बोकम की जो उत्पत्ती होते है वह भी पिरसीवी के अंदर से ही उती और जो भुकम के अंदर वे भुकम अता कैसे सबसे पहले सुяхप भुकम अता कैसे ही अता मत दो अत sob दो प्लेट यानि मालत है कि यह की प्लेट है और एक यह फ्लेट है जप यह आपस में घिसावट क एक ये प्लेट हो गई और एक ये प्लेट हो गई और जब यहां से ये घिसेंगे एक दुसरे को तो यहां से कुछ उर्जा निकलेगी भार, कुछ उसमा भार निकलेगी जो यहां से उसमा भार निकलेगी, उसी से जटके आते हैं, उसी को हम भुकम को बोलते हैं, ठीके, जिस इस्थान से ये तरंगे भार निकलती हैं, उसी हम उद्गम केंदर बोलते हैं, यानि वो इस्थान जहां भुकम उत्पर होता है, वो भुकम पिये उर्जा का उद्गम क के लगात और उसके 90 डिग्री में मालते कि यहां कि अंदर यहां पर आपको भूकम पर देखने को मिला यानि ए उद्गम के निहां पर है तो इसके ऊपर जो परपटी होगी ये तो पिर्थिवी के अंदर है इसके जफ 90 डिग्री पे जो भूमी होगी उसको हम बोलते हैं अधी केंदर सबस्टे ज़्यदा जटके मैसूस अधी केंदर पे ही किये जाते हैं उसके बाद जो भूकम की लहरे होती है वो चारो तरफ फैलती है और जैफे जैसे ये आगे की और फैलती आती है इनकी जो तिव्रता होती है वो घड़ती आती है दिवे छती कम होती है खीक है तो भुकम से भी क्या होते हैं आपको पिर्थिव के चेंज देखने को मिलते हैं माले देखिए आपने यहां बिल्डिंग मुना रखी है या फिर कोई प्रकर्तिक चीज बनी हुई है परकर्तिक हो चाई से मानमदनिर्मित हो जब वहां पर कर सका तरफ्रंज के तिन परकार के होते हैं इसी हम P wave बोलते हैं S wave बोलते हैं और surface wave बोलते हैं जब P wave बोलते हैं वो बहुत तेजी से चलती हैं इसलिए इसे हम प्रात्मिक wave बोलते हैं फिर जो S wave होती है ये P wave फिर थमोड़ी सी धीमिगती की होती है ठीक है उसके बाद P और S जो wave से इन से मिलके एक wave बनती है जो कहां यह लिए बनती है, पिर्थीवी के धरातर पर बनती है, इसलिम से surface wave भी बुलती है, सबसे लधक घातर आपको यही जवेव है यह देखना को मिलती है, देकिन की तीरता आपको देख पाए होग ए कि इन से ज़्यादा आपको चाथी देखने को नहीं मिलती है, लेकिन जीस का जो एरिया है बहुत बड़ा है इससे च्छति आपको देखने को मिलती है कारण ये भी है कि जो पी वेव है और जो एसे वेव है वो आपको प्रिस्वी के अंदर देखने को मिलती है और जो सर्फेस एरिया पे सर्फेस सर्फेस वेव है वो प्रिस्वी के ध्रातर पर देखने निकल पाती है। जिस से भुह सारे लोगों को छत्मी होती है। जो P-wave है, वो तीनो अवस्था फेनिकल फक्ति हैं, यानी फिर्श पी के अंदर ठोस चीज है, तो ठोस से भी निकल जाएगी। और कोई दरफ चीज है, तो धरफ से भी निकल जाएगी। लेकिन जो S-wave है, वो सिर्फ कहा से निकलती है सिर्फ ठोस चीफे निकल पाती है भुकम को नापने के लिए एक भुकम लेखी यंत राता है जिसी हम नापते हैं कि भुकम की तिवर्ता क्या थी और जो भुकम की तिवर्ता नापते हैं उसमा हम रियक्टर स्केल पर नापते हैं जो reactor scale एक पर दस होता है वैसे तो नौ मानते हैं लेकिन धर डफ होता है ठीक कि रिएक्टर Scale पर आगर 2 दिखा रहे हैं याने 2 की तिर्णता दिखा रहे है तो उसमें कम हानी होती है यानि उसको परभवा होता- Ei ही के बराबर होता है लेकिन जिस भुकम की तिवता पांच होती है वह वस्तु के गिरने फे छती पोजा फक्ति है या जो पांच तिव्रता होती है वह हां निकाल है जो 6 होती है या फिरम साथ गोल फक्ति या फिक उससे जाता वो बहुत जाता क्या होती है सकतिसाली होती है देखिए माल रहते कि कहीं पर भुकम एक तिवरता का आया और कहीं पर दो तिवरता का आया तो जितनी छती यहां पर होगी उससे 10 गुना जाता यानि 10 टैम्स जित ज्यादा छती आपको दो में देखने को मिलेगी यानि कि जितनी यह भढ़ते रहेंगे उत देखिए गुजरात के भुझ में भुकम द्वारा गुनास यह है गुजरात का मैप और यहां पर आपको देखने को मिलेगा एक भुझ नाम का सहर देखने को मिलेगा जहां पर बहुत ही ज्यादा लाग भुकम आया तो इसके बारे में एक श्टोडी देखते हैं देखिए यह आया था 26 जनवरी 2001 हो वो सहर में रेक्टरिस को कितना था 6.9 सिवरता वाला घेसर्ण भुकम थी ते इससे जो इसकूल की इमारा थी गेरने से कम से कम 971 जो इस्टूडेंट थे उनकी मौत हो गए थी और जो 31 टीचर्स से उनकी भी मौत हो गई थी भुकम के तीन दिन बाद भी हर व्यक्तित भोजन, कंबल, दवाई आदे ना पहुचने की कारण जो हाला थी भूच छिंता जनव थी फोर्थ नमबर पे है भुच की तबाही देखिए जो फोल लाएन थी आसपास जो पाइपलैन थी पानी की औ जो विजुत इस्टेशन थे संचार लाएन थी सब क्या हो गयते नफ्ट हो गई थी शहर में पूरी जगे क्या लग गये थे आग लग गये थे चारकोल और जो अगनी ठीयों से पल्टक की कारण अनेक इस्थान पर क्या लगई आग लगई जो चारकोल वगरा होते हैं वो इतना ज्याधा नुक्सान हो जाएगा थो बोफनाता कननी पड़ेगा बातकाल की उसके बाद मुख्यमंत्री के के अंदर से अपईल करी कि हमें विधिसथशयता दी जाए जिससे जो भी यहां पे हमें नुक्सान हुआ है च्थी पो ची है उससे हम निपर सकते हैं तो यह जिसा गुजरात के भूज का एक केस study है आज हम भुकम से कैसे बच सकते हैं इसके बारे में देखते हैं सबसे पहले लिखा हुआ है यहाप पर सूरक्षित is theatre हम जाब भी भुकम के जटके देखने को मिलें तो हमें कोई सूरक्षित इस्थान देखना था हैं जैसे रसोग के काउंटर या मेश के नीचे जो आपके सर को बचा सके या फिक दिवार के अंदरुनी कोने क्योंकि जो दिवार का अंदरुनी कोना होता है अगर उपर से कोछी गिरती है तो कोने पर नहीं किले जहां पर कोई इस्थान आपको देखने को मिले जहां पर आप खाली एरया में जावकते हैं जैसे आग वाले इस्थान से आप भाग सकते हैं दूर जावकते हैं चिमनी की आसपास चूट सकने वाली जो खिड़किया होंगी उनसे दूर पारते कोई कहीं पर दरपन रखा पहले फिर त्यार रहे वक्ते हैं हर चीज के लिए अपने परिवार में अपने दोस्तों को भुकम के बारे में बताएं कि हम इसे किन चीज़े निपट सकते हैं जब भुकम हमें देखने को मिले उसमें हमें घबराना नहीं चाहिए क्या क्या स्टेप लेने थी हैं उसमें यह सब हमारे भुकम से बचाने की क्या है तैयारिया हो सकती है तो यह देख लिए हमने भुकम तो हमने प्राकृतिक रूप से जो पिर्थियू पे चेनिज होते हैं किनके चीज़े होते हैं एक तो होते है भुकम से और एक होते है जो अलामुकी से यह हमने देख लिया बाक और आपका कोई भी डाउट है, तो प्लीज हमें कमेंट करें, और अगर आप किसी भी टोपिक पर वीडियो चाहते हैं, तो उसके लिए भी हमें कमेंट करके बताएं, थेंक्यू, थेंक्यू वेरी मच्च फोर डिसकुशन, आज की वीडियो में सिर्फ इतना है